रुडियाई में देर रात अचानक आग लग जाने से तीन दुकाने जलकर खाक हो गई जिसके चलते लाखों का नुकसान हुआ है बता दें कि अभी तक आग लगने के कारणों का खुलासा नहीं हो पाया है इन दुकानों में से एक दुकान एक महीला की ती जो अपना जनरल स्टोर वहाँ चलाया करती थी जो की जलकर खाक हो गई दुकान जल जाने से उसके आगे घर चलाने की बड़ी समस्या खड़ी हो गई है बता दे के महीला का पती का देहां कुछ वश्पूर हुआ था जिसके बाद भी अपने तीन बच्चों का भरण पोशन इस दुकान के भरोसे ही कर रही थी लेकिन जब आग लग गई तो उसके पास आगे के भविश्की चिंता सताने लगी प्रत्यक्ष दर्शियों के अनुसार रात तक्रीवन धाई बजे के आसपास अचानक आग लगई आग लगने का अभी तक पता नहीं चल पाया है वही मौके पर फायर ब्रिगेट एबं विद्धित मंडल के टीम पहुँच गई जिसके चलते आग पर काबू पाया गया लेकिन तब तक काफी देर हो चुकी थी झाल सबस्सके लिए गदित मंडल के लिए जिसके पाया है बज़की तक काईप लगई भी तक का रगई भी दो